आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
देखो दोस्तों, हमें यह प्रश्न दे रखा है कि एक आदमी किसी स्थान से चलना शुरू करता है 12 किलोमीटर उत्तर दिशा की ओर गया, वहाँ से 90 डिग्री या 90 अंश बाएँ घुमा, थोड़ा दूर चलकर रुक गया। अब यदि प्रारंभिक स्थान व अंतिम स्थिति के मध्य दूरी 13 किलोमीटर है तो उत्तर से घूमने के बाद वह कितनी दूरी चला, ये हमें ज्ञात करना है। हमारा पहला विकल्प है एक किलोमीटर, दूसरा विकल्प है पांच किलोमीटर, तीसरा विकल्प है सात किलोमीटर और चौथा विकल्प है दो किलोमीटर। तो सबसे पहले क्या होता है कि प्रारंभिक स्थिति से वो उत्तर दिशा की ओर कितना गया, बारह किलोमीटर गया। अब यहाँ से ये उत्तर दिशा हो गई, अब यहाँ से नब्बे डिग्री बाएँ घुमा और कुछ दूरी चलकर यहाँ पे आकर वो रुक गया। अब ये हमारा है प्रारंभिक स्थान और ये है अंतिम स्थान, दोनों के मध्य की दूरी प्रश्न में कितनी दे रखी है, तेरह किलोमीटर, यानी ये दूरी कितनी है, तेरह किलोमीटर दे रखी है। ये है बारह किलोमीटर और ये दूरी है एक्स, और यहाँ पे ये दूरी हमें दे रखी है प्रश्न में तेरह किलोमीटर, और यहाँ पे जो कोण बन रहा है वो बन रहा है नब्बे अंश या नब्बे डिग्री का। ठीक है, अब देखो ये समकोण त्रिभुज बन रहा है, इसका हम नाम दे देते हैं ए, बी और सी। अब यहाँ पे क्या हम लगा सकते हैं, पाइथागोरस थ्योरम लगा सकते हैं। समकोण के सामने की जो भुजा हो जाएगी वो हमारी कर्ण हो जाएगी। तो समकोण त्रिभुज का नियम से अगर हम लगाएँ पाइथागोरस प्रमेय, तो कर्ण का वर्ग बराबर क्या हो जाएगा, लंब का वर्ग प्लस आधार का वर्ग, लंब का वर्ग प्लस आधार का वर्ग। अब देखो कर्ण का वर्ग यानी तेरह का वर्ग कितना हो जाएगा, एक सौ उनहत्तर, ये हो जाएगा, मान लेते हैं इसको लंब, तो ये x का वर्ग बराबर प्लस ये हमें दे रखा है बारह, बारह का वर्ग करेंगे तो एक सौ चौवालीस। अब यहाँ से हम x स्क्वायर का मान अगर हम ज्ञात करेंगे तो एक सौ उनहत्तर में से एक सौ चौवालीस घटाएँगे तो ये हो जाएगा पच्चीस। तो x का जो मान हो जाएगा वो हमारा कितना हो जाएगा, प्लस माइनस पांच, क्योंकि अगर द्विघात समीकरण को अगर हल करते हैं तो दो उत्तर आते हैं, एक आएगा प्लस का पांच और एक आएगा माइनस का पांच। अब दूरी कभी भी ऋणात्मक नहीं हो सकती, तो ये वाली जो दूरी होगी वो हमारी कितनी होगी, धनात्मक पांच किलोमीटर। तो विकल्प नंबर दो में दे रखा है हमें पांच किलोमीटर, तो ये इस प्रश्न का सही उत्तर है। Thank you.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।